Hello friends, welcome to my YouTube channel AV academy. दोस्तों मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल AV Academy के साथ। दोस्तों आज का हमारा सेशन स्टार्ट होगा हिंदी का। हिंदी के अंतर्गत आज हम लोग इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि CTET के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल AV Academy को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को। हमारा पहला क्वेश्चन है <coughs> हमारा पहला क्वेश्चन है हिंदी से रिलेटेड। प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सीखने के लिए सबसे अधिक जरूरी है, क्या जरूरी है? कक्षा में प्रिंट समृद्ध परिवेश, ऑप्शन नंबर बी कक्षा में लिखित आकलन, ऑप्शन नंबर सी भाषा शिक्षक का भाषा ज्ञान, ऑप्शन नंबर डी कक्षा में रंगीन पाठ्य पुस्तकें। तो देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सीखने के लिए सबसे अधिक जरूरी क्या है? तो कक्षा में प्रिंट समृद्ध परिवेश जो है जो सबसे अधिक जरूरी है, तो ये हमारा सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विद्यालय आते हैं, इसका निहितार्थ है कि ऑप्शन नंबर ए बच्चे के बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए, ऑप्शन नंबर बी बच्चों के भाषाई अनुभवों को कक्षा के बाहर रखा जाए, ऑप्शन नंबर सी बच्चों को बोलचाल की भाषा न सिखाई जाए, बच्चों को बच्चों की बोलचाल की भाषा को सुधारा जाए। तो देखिए हमसे क्या पूछ रहा है क्वेश्चन कि बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विद्यालय, तो इसका निहितार्थ क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है, बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए। जो भी अनुभव बच्चे अपने साथ लेकर आ रहे हैं विद्यालय, उसका उचित प्रयोग किया जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? किसको मानेंगे? ऑप्शन नंबर ए दृश्य श्रव्य सामग्री, ऑप्शन नंबर बी बाल साहित्य, ऑप्शन नंबर सी संज्ञानात्मक विकास, ऑप्शन नंबर डी सामाजिक अंतःक्रिया। तो देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानेंगे? देखिए सब महत्वपूर्ण है, सबकी आवश्यकता होती है भाषा सीखने सिखाने में, बट सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है हमारा ऑप्शन नंबर डी होगा सामाजिक अंतःक्रिया। क्योंकि सामाजिक अंतःक्रिया बच्चों को जितने लोगों के संपर्क में रखेंगे, बच्चा जितने समाज के संपर्क में आएगा, लोगों के संपर्क में आएगा, उतना ही ज़्यादा भाषा को सीखेगा, एक दूसरे से मिलेगा और बातों के द्वारा ही बातों बहुत सारी भाषा को ग्रहण करेगा। तो सामाजिक अंतःक्रिया जो है जो भाषा सीखने में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी भाषा शिक्षक का यह प्रयास होना चाहिए कि हिंदी भाषा शिक्षक का क्या प्रयास होना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए बच्चों द्वारा मानक भाषा का ही प्रयोग करने के अवसर दें, देखिए निगेटिव हो गया ना, बच्चों द्वारा मानक भाषा का ही प्रयोग करने के अवसर दे, तो ऐसा प्रयास तो नहीं करेगा हिंदी शिक्षक। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं क्या है हमारा, एक मिनट इसको सेट कर रहे हैं। हम्म, चलिए नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा, नेक्स्ट एक मिनट दिख नहीं रहा है, हाँ नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा कि बच्चों के बच्चों को शिक्षाप्रद बाल साहित्य पढ़ने के भरपूर अवसर दें। ऑप्शन नंबर सी है बच्चों की भाषा संबंधित सहज रचना शक्ति को बढ़ाने का अवसर दें। ऑप्शन नंबर डी है बच्चों की मातृभाषा के स्थान पर हिंदी भाषा का ही कक्षा में ध्यान दें। तो ये भी ही है, ये भी हमारा निगेटिव है क्योंकि केवल हिंदी भाषा की ही कक्षा में स्थान दे, तो ये भी हमारा निगेटिव है। तो ए और डी तो ऐसे ही नहीं होगा, और बी और डी सी में देखते हैं तो बी और सी में हमारा सी ऑप्शन सही है, बच्चों की भाषा संबंधित सहज रचना शक्ति को बढ़ाने का अवसर देना चाहिए। चलिए, तो यही कोशिश हिंदी शिक्षक की होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कक्षा पाँच के बच्चों के भाषा आकलन के संदर्भ में आप किस सवाल को सबसे कमज़ोर मानते हैं? कौन सा सवाल हमारा सबसे कमज़ोर है, इसको देखते हैं। तो बताइए कौन सा सवाल सबसे कमज़ोर है? ऑप्शन नंबर ए है अपने दोस्तों से पूछकर पता करो कि कौन किस बात से घबराता है। ऑप्शन नंबर बी, ईदगाह कहानी में हामिद ने मेले से क्या खरीदा। ऑप्शन नंबर सी, केशव सबसे क्या कहता होगा, कल्पना करके केशव के शब्दों में कह लिखो। ऑप्शन नंबर डी, यदि इल्ला तुम्हारे स्कूल में आए तो उसे किन किन कामों से परेशानी होगी। तो देखिए इसमें सबसे कमज़ोर क्वेश्चन जो है, जो हमारा है ऑप्शन नंबर बी, ईदगाह कहानी में हामिद ने मेले से क्या खरीदा। तो जो भी खरीदा इसको डायरेक्ट बताया जाएगा पाठ को पढ़ने के आधार पे। बाद बाकी जो भी क्वेश्चन है, ऑप्शन है, उसमें ना बच्चे अपने सोचन शक्ति के द्वारा आंसर देंगे। तो इसमें सोचने की समझने की सोचने की समझने की प्रवृत्ति जागृत होती है, बढ़ेगी उनकी प्रवृत्ति। तो हमारा जो सबसे कमज़ोर आंसर होगा, जवाब होगा, इसमें ऑप्शन नंबर बी ही है, क्योंकि ईदगाह कहानी में हामिद ने मेले से क्या खरीदा, तो जो भी पढ़े हैं उसी को बच्चा डायरेक्ट जवाब दे सकता है, इसमें सोचने समझने की कोई बात नहीं दिख रही। तो यही ऑप्शन हमारा सही है क्वेश्चन के मुताबिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डैश भाषा की अति महत्वपूर्ण प्रकार है, क्या है? ऑप्शन नंबर ए संप्रेषण, ऑप्शन नंबर बी लेखन, ऑप्शन नंबर सी सुनना, ऑप्शन नंबर डी अक्षर ज्ञान। तो क्या होगा हमारा जवाब इसका?
<coughs> सॉरी, इसका जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए संप्रेषण। संप्रेषण जो है जो भाषा विकास, भाषा की अति महत्वपूर्ण प्रकार है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुनने और लिखने की कुशलता का आकलन करने का सबसे अच्छा तरीका है। क्या सबसे अच्छा तरीका होगा? ऑप्शन नंबर ए सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना। ऑप्शन नंबर बी सुनी गई कहानी को शब्द से लिखना। ऑप्शन नंबर सी कविता सुनना और शब्द से लिखना। ऑप्शन नंबर डी कविता सुनकर प्रश्नों के उत्तर लिखना। तो क्या जवाब होगा? ऑप्शन नंबर ए सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना। इस अगर अपने शब्दों में बच्चे लिख रहे हैं तो उनकी भाषाई विकास अधिक होगी तो और सोचने समझने की शक्ति भी बढ़ेगी। तो हमारा जवाब जो होगा जो ऑप्शन नंबर ए सही है। सॉरी, चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सार्थक पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है। यह भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि ऑप्शन नंबर ए वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश करता है। ऑप्शन नंबर बी उसे लंबे शब्दों को पढ़ने में कठिनाई होती है। ऑप्शन नंबर सी वह पढ़ने के समय पढ़ने में अधिक समय लेता है। ऑप्शन नंबर डी वह अटक अटक कर ही पढ़ सकता है। तो क्या जवाब होगा हमारा? जवाब हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए कि वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए सार्थक जो है जो पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है क्योंकि वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी भाषा में आकलन का उद्देश्य नहीं है। देखिए नहीं पूछ रहा, नेगेटिव क्वेश्चन है तो जवाब भी हमारा नेगेटिव ही होगा। देखते हैं ऑप्शन नंबर ए भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया को उन्नत बनाना। ऑप्शन नंबर बी बच्चों की भाषागत त्रुटियों की पहचान करना। ऑप्शन नंबर सी बच्चों की भाषा प्रगति को अभिभावकों और अन्य शिक्षकों को बताना। ऑप्शन नंबर डी भाषा सीखने के संदर्भ में प्रत्येक बच्चे की विशेष आवश्यकता की पहचान करना। तो क्या जवाब होगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी बच्चों की भाषागत त्रुटियों की ही पहचान करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपके परिवार से प्राथमिक स्तर पर उत्कृष्ट लेखन कार्य का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर ए पाठ्य पुस्तक से इतर कठिन शब्दों का श्रुतिलेख। नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा किसी आंखों देखी घटना का लिखित वर्णन करना। ऑप्शन नंबर सी छुट्टियां कैसे मनाई इस विषय पर अनुच्छेद लिखना। ऑप्शन नंबर डी में मेरे सपनों की भारत विषय पर अनुच्छेद लिखना। तो क्या हमारा जवाब होगा इसका? चलिए आप लोगों ने भी सही जवाब लगाया होगा, ऑप्शन नंबर बी ही होगा, किसी आंखों देखी घटना का लिखित वर्णन करना।
ए जो है जो ज़्यादा सही है, क्योंकि बच्चा आंखों देखी घटना को अपने शब्दों में लिखेगा तो यही हमारा सही है, मतलब ज़्यादा अच्छा है उदाहरण। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ए, बच्चे विद्यालय आकर ही भाषा सीखते हैं। ऑप्शन नंबर बी, बच्चे विभिन्न संचार माध्यमों से ही भाषा सीखते हैं। ऑप्शन नंबर सी, बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है। ऑप्शन नंबर डी, बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता नहीं होती है। तो क्या होगा जवाब इसका? इसका जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि बाद बाकी जो भी है निगेटिव ही है। देखिए क्या कह रहा है कि भाषा सीखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, तो बच्चे में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है। लेकिन और जो भी क्वेश्चन है, जो भी ऑप्शन है, सब निगेटिव है, क्योंकि बच्चे विद्यालय आकर ही भाषा सीखते जरूरी नहीं है, क्योंकि बच्चे घर से भाषा सीख कर ही आते हैं। बच्चे भले ही वो उनका मतलब घर का ही भाषा हो, लेकिन उस बच्चे भाषा सीख कर ही आते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि विद्यालय आकर ही भाषा सीखे। बच्चे विभिन्न संचार माध्यमों से ही भाषा सीखते हैं, ही करके इसको सीमित कर रहा है। ठीक है, संचार माध्यम से सीखता है भाषा, लेकिन ही करके इसको सीमित कर रहा है, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा, क्योंकि बच्चों में जो भाषाई क्षमता जो है, जो जन्मजात ही अर्जित की जाती है, तो ये भी हमारा निगेटिव है, तो नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या है। डिस्ग्राफिया से प्रभावित बच्चों को मुख्य रूप से डैश में कठिनाई होती है। ऑप्शन नंबर ए पढ़ने में, ऑप्शन नंबर बी लिखने में, ऑप्शन नंबर सी सुनने में, ऑप्शन नंबर डी बोलने में। तो देखिए डिस्ग्राफिया, डिस्ग्राफिया का क्या मतलब है? ग्राफ, ग्राफ हम लोग क्या करते हैं, ग्राफ को बनाते हैं ना, तो कैसे बनाते हैं, लिखकर ही बनाते हैं। तो इसीलिए डिस्ग्राफिया की जब भी बात करें, ग्राफ की जब भी बात करें डिस्ग्राफिया की, और विकार संबंधित जब भी क्वेश्चन है जिसमें ग्राफ की बात करें डिस्ग्राफिया की, तो हमारा जवाब लिख, लिख, लिखने से होगा। तो इसीलिए मतलब आप ध्यान रख सकते हैं कि अब मतलब माइंड में इस बात को रख सकते हैं कि डिस्ग्राफिया यानी कि ग्राफ की बात की जा रही है और ग्राफ हम लोग बनाते हैं तो लिखकर ही बनाते हैं, तो इसीलिए हमारा जवाब होगा लिखने से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राथमिक, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक आप किसे सबसे किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं, इसको सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानेंगे? ऑप्शन नंबर ए बहुतायत में दिए गए अभ्यास कार्य, ऑप्शन नंबर बी हिंदी भाषा को विविध रूप देने वाली रचनाएं, ऑप्शन नंबर सी बहुत प्रसिद्ध लेखकों की प्रसिद्ध रचनाएं, ऑप्शन नंबर डी नैतिक मूल्यों वाली कहानी कविताएं।
तो क्या होगा जवाब? ऑप्शन नंबर बी होगा हमारा, हिंदी भाषा को विविध रूप देने वाली रचनाएं। क्योंकि क्वेश्चन हमसे यही पूछ रहा है कि प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा के पाठ्य पुस्तकों में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानेंगे, तो हिंदी भाषा की जो विविध रचनाएं, रूप देने वाली रचनाएं हैं, इसी को हम सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बहुभाषिक कक्षा में बच्चे की भाषाएं क्या होगी? ए ऑप्शन नंबर ए आकलन की प्रक्रिया को बाधित करती हैं, ऑप्शन नंबर बी भाषा सीखने की प्रक्रिया को बाधित करती है, ऑप्शन नंबर सी संसाधन के रूप में कार्य कर सकती है, ऑप्शन नंबर डी शिक्षक के लिए बेहद जटिल चुनौती है। क्या होगा जवाब? बहुत ही आसान है और हर साल इस, इस टाइप के क्वेश्चन को रिपीट करता है, तो आप लोग समझिए इसको ध्यान से। बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएं क्या होगी? तो बहुभाषिक कक्षा और बच्चे अपने अपने परिवेश से आए हैं तो अपनी अपनी भाषा लेकर आए हैं, तो क्या है, क्या होगी? तो आकलन की प्रक्रिया को बाधित करती नहीं, ये हमारा निगेटिव है, आकलन की प्रक्रिया को बाधित नहीं करती है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन है भाषा सीखने की प्रक्रिया को बाधित करती है, भी हमारा निगेटिव है। संसाधन के रूप में कार्य कर सकती है, तो संसाधन के रूप में कार्य करती है, तो ये हमारा सही है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, शिक्षक के लिए बेहद जटिल चुनौती है, ये भी हमारा ऑप्शन गलत है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है संसाधन के रूप में कार्य कर सकती है, बहुभाषा <clears throat> बहुभाषिक कक्षा में बच्चे की भाषा है जो ये संसाधन के रूप में कार्य कर सकती है, तो ऑप्शन नंबर।